नमस्कार मैं हूँ तोनिका और आप देख रहे हैं वो ततकार न्यूस लाइप भारत में मनमान और अडियल रूख दिखा रहे विदेशी इंटरनेट मीडिया को सरकार ने कसना शुरू कर दिया है देश में कानून व्यवस्ता के लिए खत्रा बनने वाले मैसेश के बारे में भी सरकार को जानकारी देने से बचने के लिए हाई कोट फोजे वाटसप से ही उसके शुरुवात हो सकती है माना जा रहा है कि वाटसप खुद भी अपनी दलील में घिर सकता है कोड के ही ऐसे फैसले हैं जिन में स्पस्ट है कि मुल्बुत अधिकार की भी एक सीमा होती है अगर इसका टक्राव कानूरु यवस्ता, सामाजिक शांती और देश की संब्रभुता से होने लगे तो वैसे मामले में अधिकार सिमित हो जाते है वैसे भी जरूरी होने पर पोस्ट के मुल्स रुजन करता की जानकारी साजा करने का प्रविधान कई देशों में है और सब की दलिल है कि किसी भी ग्रहक के बारे में जानकारी देना नीजिता के अधिकार का हनन होगा Electronics एवं IT मंद्री रविशंकर प्रसाद में कहा है कि सरकार नीजिता के अधिकार का पूरी तरह से समान करती है और सरकार की मन्शा इसका उलंगन करना नहीं चाहती है विशेश परिस्तिती में ऐसा करना होता है और ऐसे प्रविधान कई देशों में है जिनसे इंटर्मिडियर्स मानते भी है उन्होंने स्पस्च कर दिया है कि जब देश की सुरक्षा और सप्रम्रुता पर सवाल हो कानून विवस्ता का मसला हो दुशकर्म या बाल योल शोशन जैसे मामलों से जुड़े लोगों को सजा दिलाने के लिए इसकी जरुरत पड़े या फिर किसी देश के साथ संबंदगा मामला होता जरूर है कि आपत्ती जनक पोस्ट करने वाले के बारे में जानकारी दी जाए सरकार का कहना है कि मैसेश के मूल सुजन करता की जानकारी की जरुरत तब पड़ेंगी जब अन्य सभी माध्यम अपराद उजागर करने में नाकामियम हो जाएंगे पाक सार से कम सजा सुनाने वाले अपरादी में भी मैसेज की मूल सुजन करदा की जानकारी की मांग नहीं की जाएंगी मंद्राले ने कहा कि इस प्रकार के मैसेज के मूल सुजन करदा की जानकारी साजा करने के निरदेश अमेरिका, ब्रिटेन, आस्ट्रिलिया, कैनेड़े से देश जारी कर चुके है इंटरनेट मीडिया के लिए जारी सरकारी निर्दोशों के बारे में प्रसाद ने कहा भारत की तरफ से रखे किसी भी प्रस्ताव से वाटसप का सामान्य काम काजी किसी भी तरीके से प्रभावित नहीं होगा वैसे ही सामान्य स्रुजन पर भी इसका कोई असर नहीं होगा